क्या आप जानते हैं aids kaise failta hai? यदि नहीं जानते तो आज के video में हम आपको बताएंगे कि aids का transmission kaise hota hai। लेकिन इससे पहले ये जानना जरूरी है कि aids किस रोगाणु से होता है। रोगाणु का मतलब है कि बैक्टीरिया है, कि वायरस है, कवक है, किससे होता है। तो aids वायरस से होने वाला रोग है, वायरस जनित रोग होता है या विषाणु जनित रोग होता है, अथवा ये कह लीजिए कि hiv नामक वायरस से हो जाता है। जो aids है ये hiv नामक वायरस से हो जाता है। यह एक रेट्रोवायरस होता है, रेट्रोवायरस। अब यदि किसी व्यक्ति को aids हो गया है, hiv से संक्रमित हो गया है, तो वह दूसरे व्यक्तियों तक कैसे फैलता है, ये जानने से पहले आपको बता दें कि aids छूत का रोग नहीं है। aids जो है ये छूत का रोग नहीं है। चुंबन, आलिंगन, हाथ मिलाने, बच्चों को गोदी में लेने, छींकने, खांसी, साथ ही साथ भोजन करने, कीटों द्वारा काटे जाने से hiv का प्रसारण नहीं होता है। यानी इन चीजों से hiv एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है, चाहे वो चुंबन हो, आलिंगन हो, हाथ मिलाना हो, बच्चों का गोदी में लेना हो, छींकना हो, खांसी हो, साथ साथ खाना हो, तो इनसे hiv aids नहीं फैलता है। तो फिर अब प्रश्न आता है कि किससे फैलता है? तो aids का प्रसारण अथवा संचारण अथवा transmission kaise hota hai, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में aids कैसे जाता है। तो पहला है संक्रमित व्यक्ति के साथ यौन संपर्क बनाने से। संक्रमित व्यक्ति के साथ यौन संपर्क, इसका मतलब है कि जिसको aids है, यदि वह व्यक्ति किसी दूसरे के साथ लैंगिक सहवास करता है, लैंगिक संबंध बनाता है, तो उस दूसरे व्यक्ति को भी aids हो जाएगा, क्योंकि संक्रमित पुरुषों के वीर्य अथवा सीमेन में hiv होता है। जो संक्रमित व्यक्ति है उसके वीर्य अथवा सीमेन में hiv पाया जाता है। कहने का अर्थ यह है कि जिसको aids है वह जिस जिसके साथ शारीरिक संबंध बनाएगा, सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगा, तो उस उसको aids हो जाएगा। यानी aids का सबसे ज्यादा संक्रमण इसी विधि से होता है, या कह लीजिए कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के द्वारा aids का सबसे ज्यादा संक्रमण होता है। दूसरा पॉइंट बताने से पहले आपको बता दें कि यदि आप लोग aids का पूरा नाम जानना चाहते हैं तो aids का पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है और hiv का पूरा नाम ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है। इसके अलावा यदि aids के बारे में पूरी डिटेल जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में चित्र सहित video अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, अथवा मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, आप वहां से देख सकते हैं। फिर दूसरा पॉइंट है संक्रमित सिरिंज के प्रयोग के द्वारा भी aids एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाता है। मतलब यदि इंजेक्शन सुई में aids का वायरस है और उस सुई का प्रयोग किसी स्वस्थ व्यक्ति पर किया जाए तो उसको भी एड्स हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि यदि डॉक्टर ने किसी ऐसे व्यक्ति को सुई लगाई जिसे पहले से एड्स था, hiv से संक्रमित था, अब वही सुई किसी स्वस्थ व्यक्ति को लगा दी जाती है तो उस स्वस्थ व्यक्ति को भी एड्स हो जाएगा, वह भी hiv से संक्रमित हो जाएगा। इसी प्रकार से जो ड्रग्स वगैरह लेते हैं, ड्रग्स लेने वालों में क्या होता है कि तीन से चार लोग होते हैं इकट्ठे। अब वह एक ही सिरिंज का प्रयोग तीन से चार लोग आपस में करते हैं। यदि उनमें से किसी को एड्स था तो बाकी बाद में जिसने जिसने भी उसी सिरिंज का प्रयोग किया है उन सबको एड्स हो जाएगा। फिर अगला है संदूषित रुधिर आधान द्वारा। संदूषित रुधिर आधान का मतलब है रक्ताधान के द्वारा अथवा ब्लड ट्रांसफ्यूजन के द्वारा। मतलब संक्रमित व्यक्तियों का रुधिर स्वस्थ व्यक्तियों को देने से भी hiv का संक्रमण हो जाता है। जैसे किसी व्यक्ति को एड्स था, उसने किसी को रक्तदान दिया, एड्स था फिर भी रक्तदान दे दिया, तो उस रक्त में एड्स के वायरस थे यानी hiv वायरस था। अब जिसको भी वो रक्त दिया जाएगा उसको भी एड्स हो जाएगा। फिर अगला पॉइंट है अंग प्रत्यारोपण के द्वारा। तो आर्गन ट्रांसप्लांटेशन से भी एड्स फैलता है। स्वस्थ व्यक्तियों में संक्रमित व्यक्ति के अंग प्रत्यारोपण से भी hiv का संक्रमण हो जाता है। किसी ने कोई अंग दान किया लेकिन उसे एड्स था, अंग दान भी दे दिया, एड्स भी था, अब यदि वही अंग किसी स्वस्थ व्यक्ति को लगाया जा रहा है तो उसको भी एड्स हो जाएगा। अगला पॉइंट है मां से बच्चे में संक्रमण फैलता है। संक्रमित माता से hiv भ्रूण में भी शिशु के जन्म के बाद भी दुग्धपान से शिशुओं में पहुंच जाता है। मतलब यदि माता को एड्स है और उसके पेट में बच्चा है तो उसके बच्चे को भी एड्स हो जाएगा, एम्ब्रियो में भी एड्स हो जाएगा, भ्रूण में भी एड्स हो जाएगा। और यदि बच्चा जन्म ले चुका है, दूध पी रहा है, तब भी उसको एड्स हो जाएगा। फिर अगला है कृत्रिम वीर्यसेचन के द्वारा एड्स हो जाता है। तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है कृत्रिम वीर्यसेचन। इस पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के अंतर्गत क्या होता है, इसमें कृत्रिम साधनों से मादा के जनन पथ में ऐच्छिक नर वीर्य का सीमेन पहुंचाया जाता है। किसी इच्छा वाले जिस, जिसका आप चाहते हैं उस नर का वीर्य या सीमेन मादा में पहुंचाया जाता है। अब यदि उस वीर्य में hiv था तो भी एक से दूसरे में एड्स फैल जाता है। तो इस तरह से एड्स एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है या इसका प्रसारण होता है या इसका ट्रांसमिशन होता है।